कांग्रेस नेता और madhya pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री kamalnath के BJP में जाने की चर्चा तेज हो गई। आपको बता दें, BJP नेता तजिंदर सिंह बग्गा ने दावा किया है कि kamalnath BJP ने कभी दरवाजे ना खोले थे और ना खोलेंगे। ऐसे में कांग्रेस में मची खलबली पर शिवसेना के राज्यसभा सांसद और प्रवक्ता संजय राउत ने भी कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी में हताशा दिख रही है, अब वो दूसरी पार्टियों को तोड़ने में जुट गए हैं। और आपको बता दें, इन्हीं अटकलों के बीच अब kamalnath दिल्ली के दौरे पर है और कयास लगाए जा रहे हैं कि वह आज भाजपा के वरिष्ठ नेताओं से मुलाकात करेंगे। इस बीच कांग्रेस के कई विधायक और मेयर के दिल्ली पहुंचने की भी संभावना है। बताया जा रहा है कि छिंदवाड़ा, बालाघाट और मुरैना सहित अन्य जिलों के विधायक दिल्ली पहुंच सकते हैं। अब ऐसे में हो सकता है कि kamalnath आज ही भाजपा ज्वाइन कर ले, या इसके पहले भी उनकी अटकलें लगाई जा रही थी कि दो तीन दिन में वो ज्वाइन कर सकते हैं, लेकिन आज वो मिलने जा रहे हैं। ऐसे में कयासों का बाजार भी गर्म होता जा रहा है। आपको बता दें, दरअसल दिल्ली के भारत मंडपम में भाजपा का राष्ट्रीय अधिवेशन चल रहा है और इस अधिवेशन में शामिल होने के लिए एमपी भाजपा के कई नेता भी पहुंचे हैं। कयास लगाए जा रहे हैं कि kamalnath भी आज दिल्ली में भाजपा के नेताओं से मुलाकात कर सकते हैं। साथ ही कांग्रेस को बड़ा झटका देकर भाजपा में भी शामिल हो सकते हैं। उनके साथ दस विधायक भी कांग्रेस छोड़ सकते हैं। ये अटकलें इसलिए भी तेज हो रही है क्योंकि पता चला है कि kamalnath के भाजपा में जाने की अटकलों के चलते छिंदवाड़ा जिले के कई विधायकों ने अपना फोन भी बंद कर लिया है। छिंदवाड़ा के कई विधायकों से संपर्क भी नहीं हो पाया है। बता दें कि छिंदवाड़ा में सात विधानसभा सीटों पर कांग्रेस का कब्जा है। kamalnath के नजदीकी सूत्रों का कहना है कि उनके ज्यादा ज्यादातर जो समर्थक है वो विधायक दिल्ली पहुंच गए हैं या आज पहुंच सकते हैं। अब ऐसे में कहीं ना कहीं kamalnath की जो BJP में जाने की अटकलें हैं और ज्यादा साफ होती हुई नजर आ रही हैं।